विदेशी बहू की पहली रसोई।
जय श्री श्याम हरे बाबा श्री श्याम हरे।
मॉम, मुझे बहुत जोरों की भूख लग रही है, कुछ खाने को मिलेगा?
अरे बेशरम, अभी मैं पूजा कर रही हूँ। तेरे पापा ने भी अभी तक कुछ खाया नहीं। भोग लगे बिना कुछ नहीं मिलेगा।
मीरा पुराने रीति रिवाजों को मानने वाली औरत है, जिसकी रसोई में बाहर का खाना तो दूर, कभी लहसुन प्याज तक नहीं बना है। मीरा का इकलौता बेटा मोहित विदेश में पढ़ता है। श्यामलाल जी की राशन की दुकान है जो कि अच्छी खासी चलती है। श्यामलाल बिना खाए पिए ही दुकान जाने लगते हैं। तभी पूजा खत्म करके मीरा कहती है,
मोहित के बापू कहाँ चल दिए? नाश्ता नहीं करना है क्या? अरे सेठानी, पहले ही इतनी देर हो गई है, तेरी भी उम्र हो गई है, तू समझती क्यों नहीं? तू अब बीस साल की नहीं है, इतना काम काज तुझसे नहीं हो गए। खाना बनाने के लिए कोई काम वाली रख ले। मेरी रसोई में मुझे किसी बाहर वाली का हाथ लगाना पसंद नहीं है। कितनी बार कहा है, आप चुपचाप से खा के जाओ।
घर की सेठानी के सामने भला किसकी चलती है जो श्यामलाल की चलती। मीरा बड़ी बड़ी आंखें दिखाती है और श्यामलाल झटपट खाकर अपनी दुकान चल देता है। शीतल भी दिन भर घर से बाहर ही रहती है, कभी कॉलेज तो कभी कोचिंग। शाम को जब श्यामलाल और शीतल घर लौटते हैं तो देखते हैं कि मीरा अपने घुटने को दबा रही है।
मेरी तो तुम सुनोगी नहीं, अब मैं कर ही क्या सकता हूँ।
मॉम, आपके पैरों में इतना दर्द हो रहा है तो छोड़ दीजिए ना, आज हम बाहर चलते हैं खाना खाने।
तुझे तो बस बहाना चाहिए, कोई बहाना नहीं खाना। मैं जा रही हूँ ना खाना बनाने। जल्दी से बस मेरा बेटा सात समंदर पार से पढ़ाई करके आ जाए, फिर उसके लिए मैं सुंदर सर्वगुण संपन्न लड़की लेके आऊंगी जो बिल्कुल मेरी ही तरह मेरी रसोई को रखे और सबके खाने पीने और मेरे श्याम जी का ख्याल रखे।
मीरा अपने घुटनों को पकड़े रसोई में जाती है और बड़बड़ाती हुई खाना चढ़ाती है। तभी कोई दरवाज़ा बजाता है और रसोई से ही मीरा चिल्लाती हुई कहती है,
दरवाजा भी मैं ही खोलूं क्या? कोई कुछ नहीं करेगा यहाँ।
मीरा बाहर आती है, तब तक शीतल दरवाज़ा खोल देती है। गेट पर मोहित, लेकिन किसी लड़की के साथ।
अरे मोहित, तू अचानक बिना कोई खबर के?
क्यों मॉम, भैया ऐसे नहीं आ सकते क्या?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, इसी का घर है, जब चाहे आए। लेकिन ये अधनंगे कपड़ों में कौन है?
प्रणाम माँ, ये आपकी बहू एनी है। हाँ क्यूट भैया, मैं हमेशा से चाहती थी कि मेरी भाभी मॉडर्न और स्टाइलिश हो।
ए, चुप कर तू और अपने कमरे में जा। किसे ले आया है तू बेशरम? शादी ही करनी थी तो यहाँ की लड़कियां कम पड़ गई थी क्या?
माँ मान भी जाओ ना, जैसी भी है अब यही तुम्हारी बहू है।
सासू मॉम प्रणाम। प्रणाम ससुर जी।
<laughs> खुश रहो मेरे बच्चों। सेठानी जी, अब बेटा ले ही आया है बहू तो स्वीकार कर लो ना प्यार से। भाग फूट गए मेरे तो। मोहल्ले की औरतें तो एक भी मौका नहीं छोड़ेगी मुझे नीचा दिखाने का। आजा बहू, अपने कमरे में जाकर आराम कर।
एनी और मोहित अपने कमरे में चले जाते हैं। यहाँ शीतल बहुत खुश होती है। भाभी तो मेरे मन लायक है, अब हम ननद भाभी एक साथ मिलकर मजे करेंगे। लेकिन घर में बाकी सबका विदेशी बहू को देखकर मूड ऑफ हो जाता है, कोई खाना भी नहीं खाता। अगली सुबह एनी सुबह जल्दी उठ जाती है और नहा धोकर एक अच्छी बहू की तरह साड़ी पहनकर रसोई में चली आती है। भाभी, आज आपकी पहली रसोई है, कुछ डिफरेंट खिलाओ। मॉम के हाथों का वही गांव का खाना खा खा कर मैं तो थक गई हूँ।
मुझे तो इंडियन खाने का कुछ आइडिया ही नहीं है। I will cook Italian. मुझे अपनी पहली रसोई की रस्म पूरी करनी है।
शीतल इटालियन फूड सुनकर ही खुश हो जाती है और नाश्ते के टेबल पर जा बैठती है। उधर मीरा रोज की तरह नहा धोकर अपनी पूजा में लग जाती है। पापा, आज भाभी खाना बना रही है तो नाश्ते किए बिना मत जाइएगा।
मेरी बहू की पहली रसोई है तो मैं भला कैसे जा सकता हूँ?
शीतल के साथ मोहित और श्यामलाल भी टेबल पर नाश्ते के लिए बैठ जाते हैं। तभी किचन में से बर्तनों की आवाज़ आने लगती है। मीरा आवाज़ सुनकर पूजा के बीच में से ही उठकर रसोई में चली जाती है।
मेरी रसोई का नाश कर दिया तुमने, सब चीज में हाथ लगा दिया। अब मैं मेरे बाबा का भोग कैसे लगाऊंगी? पूरी रसोई को तहस नहस कर दिया है, भाग ही फूटे हैं मेरे। कहाँ सोचा था सर्वगुण संपन्न बहू आएगी और कहाँ ये विदेश है।
सासू मॉम, आप ऐसा क्यों कह रही हो? मैं अभी नाश्ता लगाती हूँ, आप भी बाकी लोगों के साथ बैठिए।
इतने में ही शीतल आकर मीरा को बाहर ले आती है।
सेठानी जी, आराम से बहू का हाथ का बना खाना खाओ। ये सोचो आपको बहू के आने से कितना आराम मिल गया। आराम से बैठे बिठाए नाश्ता मिल रहा है।
एनी नाश्ता लेकर टेबल पर आ जाती है। तभी मीरा के घर का दरवाजा बजता है। इतनी सुबह सुबह कौन आया होगा? मीरा दरवाजा खोलती है और मोहल्ले की कुछ औरतों को दरवाजे पर खड़ा देख उसके पसीने छूट जाते हैं। वो मन ही मन कहती है,
जिसका डर था वही हुआ। आज मेरी इज्जत ये औरतें कहीं की नहीं छोड़ेगी।
क्या हुआ मीरा, दरवाजे पर ही खड़ा रखोगी हमें, अंदर नहीं बुलाओगी?
हिचकिचाती हुई आवाज में मीरा कहती है,
आओ आओ, मैं तुम लोगों को ही याद कर रही थी।
रहने दे रहने दे, बेटा विदेशी बहू ले आया और हम लोगों को तूने बताया भी नहीं। खैर छोड़ो, तुमने नहीं बुलाया तो हम खुद ही बहू की मुंह दिखाई करने आ गए।
आप सब सही वक्त पर आई हैं, आज भाभी की पहली रसोई है। सब खाना खाते हैं। मीरा सोचती है,
ये विदेशन ने पता नहीं क्या बनाया होगा। हे बाबा, मेरी इज्जत बचा लेना।
इस खाने का नाम क्या है? पहली बार देखा है। ये है लसानिया पिज्जा और ग्रिल सैंडविच। जो भी है खाना स्वादिष्ट है। विदेशी बहू के हाथ में तो जादू है। पेट भर गया लेकिन मन नहीं भरा। लगता है खाती रहो खाती रहो।
सभी औरतें उंगलियां चाट चाट कर खाना खाती है और एनी की तारीफ करती है।
बहुरिया ने तो देसी औरतों को भी मात दे दी। बिना लहसुन प्याज के ही इतना स्वाद खाना बना दिया। तेरे सितारे चमक गए जो ऐसी बहू मिली तुझे।
सभी औरतें बहुत खुश होकर जाती है और मीरा कहती है।
आज देशी बहू भी मेरी रहती तो मुझे इतना गर्व नहीं महसूस होता जितना इस विदेशी बहू के कारण हुआ। बहू मुझे माफ कर दे, हम सास बहू अब मिलजुल कर रहेंगे हमेशा।
Thank you sauce mom. आप भी देसी सॉस नहीं, विदेशी सॉस है मेरी। <laughs>